नमस्कार, मैं Abhishek Raj, CEO founder Easy Way Global. दोस्तों, पांच छह राज्यों में चुनाव चल रहे हैं और बहुत जल्द लोकसभा का चुनाव भी है। जैसे मध्य प्रदेश की बात करें, छत्तीसगढ़ की बात करें, राजस्थान की बात करें, ये सारे जगह चुनाव आरंभ हो चुके हैं, कहीं स्टार्ट होने वाले हैं। बिहार में भी चुनाव होने वाला है, लोकसभा का चुनाव काफी नजदीक है। इसके बावजूद भी केंद्र सरकार की तरफ से बहुत बड़ी भर्ती देखने को नहीं मिल रहा है। छोटी मोटी भर्तियां निकाली गई है, कह सकते हैं ऊंट के मुंह में जीरा वाला हाल है, थोड़ा सा भर्ती निकाली गई है। लेकिन जो रेलवे मंत्रालय के पास दो लाख अड़तालीस हजार के आसपास पद खाली हैं, उस पर कोई भी केंद्र सरकार की तरफ से इनिशिएटिव नहीं लिया जा रहा है, कोई भी कदम नहीं उठाया जा रहा है, जिसके वजह से छात्रों के बीच में काफी संशय पैदा हो गया है कि क्या केंद्र सरकार भर्ती देगा या नहीं देगा। और हम लोग क्या कर रहे हैं, जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हम लोगों से भी गलती हो रही है कि सरकार तक हमारी मैसेज नहीं पहुंच रहा है। तेईस लाख ट्वीट करने के बाद भी सरकार कुछ इस पे किसी तरह का कोई भी रिप्लाई देने का चीजें नहीं समझा, रिप्लाई देना उचित नहीं समझा और रिप्लाई नहीं दिया। तो कहीं ना कहीं ये चीजें देखने को मिल रहा है कि हो सकता है कि भर्ती ना आए, थर्ड पार्टी कॉन्ट्रैक्ट भी किया जा सकता है। तो हम लोगों को क्या करना होगा, क्योंकि मोदी जी की तरफ से, कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने खुद बोला था, इसी साल की बात है, ट्वीट किया था कि केंद्र सरकार के पास 10 लाख भर्तियां हैं, 10 लाख सीटें खाली है। अलग अलग डिपार्टमेंट हम बताने वाले हैं कौन कौन से डिपार्टमेंट में खाली है। और उसके बाद अश्विनी वैष्णव जी हमारे रेलवे मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी बोला था कि हमारे यहाँ दो लाख अड़तालीस हजार पद खाली है। और इतने पद खाली होने के बावजूद मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में चुनाव भी हो रहे हैं, फिर भी केंद्र सरकार पता नहीं क्यों भर्ती नहीं निकाल रही है। उनको लग रहा है कि युवाओं से हमें कोई मतलब नहीं है, या युवाओं हमारे लिए कोई इनका उचित मूल्य नहीं है, या कह सकते हैं इनका कोई लेना देना नहीं है। तो आखिर हम लोग हाथ पर हाथ धर के कब तक बैठे रहेंगे? और हम लोगों में भी कमी है कि हम लोग इस तरह के जो न्यूज होते हैं उसको शेयर नहीं करते हैं, उसको व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं भेजते हैं, फेसबुक पर शेयर नहीं करते हैं, ट्वीट नहीं करते। तमाम चीजें करना होगा, तब जाकर केंद्र सरकार भी जागरूक होगी, भाई युवा इस चीज को देख रहे हैं कि भर्ती नहीं आ रही है। क्योंकि आप बैठे रहेंगे, चुपचाप रहेंगे, कुछ नहीं मिलने वाला है। नहीं तो देखिए, केंद्र सरकार में 9.8 लाख है ना, 9.8 लाख पद खाली है, लगभग 10 लाख पद खाली है। इनमें से 8 लाख पद सिर्फ 4 मंत्रालय में है। इसमें से जो 8 लाख जो पद है सिर्फ 4 मंत्रालय में, जिसमें रेलवे है, रेलवे में आपका लगभग 3 लाख पद खाली है। रक्षा विभाग में दो लाख चौसठ हजार पद खाली है। गृह मंत्रालय में एक लाख तैतालीस हजार है। इस तरह से पद खाली है और उस पर किसी भी तरह का कोई काम नहीं किया जा रहा है।
और ये जो पूरा डेटा है, देखिए पूरा 10 लाख का डेटा दिया गया, कहां कहां कितना पद खाली है, उसमें सबसे टॉप पर रेलवे आपको दिखाई दे रहा होगा, जिसमें टोटल भर्ती का 19% वेटेज रखता है। टोटल भर्ती का 19% वेटेज है रेलवे का। यहां पे पद खाली है रेलवे का, ठीक है, दो लाख तिरानवे हजार दिखा रहा है, लेकिन ये लगभग लगभग ये ढाई लाख तीन लाख के एवरेज है, ढाई लाख ही मान के चलिए। आखिर सरकार इस पे भर्ती क्यों नहीं ला रही है? क्या मतलब सरकार के मन में क्या चल रहा है? अब हम लोगों को दबाव बनाना पड़ेगा और भयंकर रूप से दबाव बनाना पड़ेगा, तब जाकर सरकार की तरफ से कुछ रिस्पॉन्स आ सकता है। क्योंकि 23 लाख ट्वीट किया गया, ट्रेंड कराया गया, वर्ल्ड वाइड भी ट्रेंड कर रहा था ट्वीट, फिर भी सरकार की तरफ से एक छोटा सा भी ट्वीट नहीं किया गया, तो मन तो दुखी होगा। अब इस तरह के पहले भी ट्वीट किए गए हैं, तो बहुत सारे न्यूज़पेपर भी कवर किए थे। जैसे एक कलवाड़ा टाइम्स का है कि प्रतिवर्ष 2 करोड़ रोजगार देने का नाम पर सिर्फ जुमला केंद्रीय विभाग में 10 लाख पद खाली है। पूरा ब्यौरा दिया, पूरा डिटेल्स में लिखा है कि भाई छोड़िए, चुनाव में कुछ भी बोला जाता है उससे छात्रों को मतलब नहीं लाना चाहिए। एक शिक्षक के तौर पर भी इस, इस तरह की बातें हम नहीं करेंगे कि मोदी जी ने हर साल 2 करोड़ नौकरी देने का वादा किया था, वो चुनाव में बोला जाता है, वो हम भी जानते हैं, छात्र भी जानते हैं, पूरी जनता जानती है। इस बात को हम डिलीट करते हैं, ठीक है। लेकिन जो 10 लाख पद जो खाली है, इस बात का जिक्र हमारे प्रधानमंत्री के द्वारा भी ट्विटर पर किया गया था और उन्होंने भी स्वीकार किया था कि हमारे पास 10 लाख पद खाली है और उस 10 लाख में से 2.5 लाख पद रेलवे का है। इस बात की स्वीकृति हमारे रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा संसद भवन में बोला गया था और ट्विटर पर भी ट्वीट करके बताया गया था। तो ये हर तरह से कंफर्मेशन है, क्योंकि प्रधानमंत्री कभी भी इस तरह का ट्वीट नहीं कर सकते हैं एक बड़े पद पर बैठकर कि भाई मेरे यहाँ 10 लाख पद खाली है, ये झूठ नहीं बोल सकते, ये सच में खाली है। और संसद भवन में कोई मिनिस्टर आकर बोलता है कि हमारे यहाँ इतने पद खाली है तो सच में खाली है, क्योंकि ये चुनावी भाषण नहीं है, ये सच्चाई है। फिर भी सरकार क्यों नहीं भर्ती ला रही है? इसलिए कि हम लोग दबाव नहीं बना रहे, हम लोग सरकार के ऊपर हावी नहीं हो रहे हैं। ये 2 करोड़ वाला जो बात है ये तो चुनावी मुद्दों में बोला गया था, चुनाव का टाइम बोला गया, वो चलिए वो हम लोगों को उससे मतलब नहीं होना चाहिए। लेकिन जो पद खाली है रेलवे में, उस पर सरकार को सोचना चाहिए और सरकार तभी सोचेगी जब हम इस पे पूरी तरह से दबाव बनाएंगे, जब शेयर करेंगे, जब लोगों तक पहुंचाएंगे, लोग जानेंगे, जागरूक होंगे, सब लोग कमेंट करेंगे, सब लोग शेयर करेंगे, तब जाकर ये कुछ दबाव हद तक पहुंचने वाला है। आपको लगता है कि सरकार नौकरी नहीं दे रही, आपको एक शेयर करना है तो आप शेयर नहीं कर रहे हैं, एक लाइक करना है तो नहीं कर रहे हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं डाल रहे हैं, और सरकार से इतनी बड़ा उम्मीद लगाकर बैठे हैं कि हमको नौकरी दे दे। जब आपके पास टाइम नहीं है शेयर करने का, कमेंट करने का, तो सरकार के भी पास टाइम नहीं है आपके लिए नौकरी देने का, क्योंकि उनके पास भी बहुत काम है।
जब सरकार का काम चलता है ना, अगर चल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, जहां काम में अड़चन आती है तब सरकार सोचती है। तो सरकार के सारी ट्रेनें चल रही है, सब चीज सही सही चल रहा है, तो फिर आपके लिए क्यों सोचे। और ऊपर से थर्ड पार्टी कॉन्ट्रैक्टर है ही नहीं, प्राइवेटाइज कर देंगे, शांत हो जाएगा आप भी। तो चुनाव का टाइम आ चुका है, तीन राज्यों में चुनाव भी चल रहा है, लोकसभा का चुनाव नजदीक है, सारा चीज है, फिर भी भर्ती नहीं आ रही है। तो चिंतित होइए, थोड़ा सा टेंशन लीजिए, थोड़ा सा प्रेशर बनाइए, कमेंट कीजिए। और सभी यूट्यूब वाले से बोलते हैं कि इस पे लगातार हम लोगों को वीडियो बनाने की जरूरत है, लगातार कवरेज करने की जरूरत है, क्योंकि हमारे साथ कोई मीडिया चैनल नहीं है। कोई मीडिया वाला भी इस मुद्दे को नहीं उठाएगा कि रेलवे मंत्रालय में इतना बड़ा सीट खाली है, इतने कर्मचारियों की कमी से जूझ रहा है, रेलवे लगातार एक्सीडेंट कर रही है, फिर भी भर्ती नहीं निकाला जा रहा है, किसी भी चैनल पर नहीं चलाया जाएगा, इस बात को समझ लीजिए। तो सभी शिक्षक गणों से और छात्रों से निवेदन है कि इस तरह के वीडियो लगातार लाना होगा और आप लोगों को इसमें सहयोग करके वीडियो को शेयर करना होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भरपूर करेंगे और ज्यादा से ज्यादा शेयर करके लोगों तक पहुंचाने का काम करेंगे, क्योंकि एक वर्चुअल दबाव सरकार के ऊपर बने जिससे भर्ती जल्दी निकाली जाए, क्योंकि लाखों में छात्र हैं जो इंतजार कर रहे हैं। आज से नहीं, 2019 के बाद रेलवे में कोई बड़ी भर्ती नहीं आई है, चाहे ग्रुप डी की हम बात करें, एलपी टेक्नीशियन की बात करें या किसी भी स्तर का कोई भी बात करें, कोई बड़ी भर्ती रेलवे की तरफ से नहीं देखा गया है। तो मेरे हिसाब से लगता है कि आप लोगों को सहयोग करना चाहिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही था। Thank you so much, मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।